देश का सबसे बड़ा पैनल देश में 139 राज्य सरकारों का गठन हुआ है से ज्यादा का नहीं रहा तो ऐसे में मैं प्रदेश की जनता देश की जनता गडवन्न की राजनीप में विश्वास कैसे करें के मिश्टा जी देखें मैं आपको बता दूँ हमारे सारे यहां पे नेता भाई लोग बैठे हैं और मैं पब्लिक से बोलूँगा कि आप इनकी बात में मत जाईए क्योंकि ये वोलते हैं हमी बेस्ट है बाकी सारे पार्टी और जो लोग है वो बेकार है इतिहास को देखें और कंक्लूजन निकाले तो मैं यह बोलूँगा कि अगर लोककंत्र के हिसाब से देखा जायाई उसाफ से देखा जाया उचित और अनुशित क्या है इस इस साब देखा जाए तो यह जो गड़ेट मस्मलन शरकार यहां दोनों को अच्छा नहीं गटना है कि जब गटबंदन वहां पे जम्मू कश्मीर में हो रहा था तो दोनों पार्टी के नेताओं ने ऐसे बोला कि जैसे यह गटबंदन नहों कि एक ही सरकार है और पांच साल का कारिकाल पूरा करेगी सवाल यहां पे यही राशित मैं आपको बताता हूं कि यह कहने के को इलिए सिर्फ होता है कि हम देश कंशित में कर रहे हैं हम सरकार होने रहींगे तो कॉंग्रेस के घटबंदन वहां मैं बगरे में धीवाले कुती हुई थी 27 साल यूपी बेहाल ये नारा था और जैसे ही कड़बंदन हुआ इलेक्शन के पहले यूपी के लड़के काम बोलता है फिर यह हो गया था है जो 27 साल यूपी बेहाल था फिर नारा ये हो गया यूपी को ये साथ पसंद है पावन शर्मा को मेंटेटर एक तटफ से पत्रगार के तौर पर कह रहा है ठीक अभी मलदी वेदी एक मिश्टा को लेकर क्या आता हूं मैं चाहूंगा कि एक बाद फिर से ये पूरी डिबेट पूरे पैनल के लिए खुल जाए एक मिश्टा और ये डिबेट पूरे पैनल के लिए पूर बात है जमू कश्मीर में अभी हाल के दिनों में वो घुटन हम देखे चुके हैं क्या गटबंधन की वजह से कोई पार्टी विशेश घुटने को मजबूर रहता है और यह जो घुटन होती है क्या यह सीरत और पर जनहित के खिलाफ है राशित टेक्निकली आप जड़ा अब आगे नहीं बढ़ना की आपना दल अगर माली चीटते हैं तो चाहेगी महत्तवा कांच्छा भी होगी हमारे नेटा जो है वह प्राइम निस्टर बने बाहर के जो दूसरे डल है उगो प्राइम सिंगादों जी को प्राइम निस्टर बनाना है यह शर्त रख रही है कि भाई हमारे निता जी प्राइम मिनिस्टर बने ममता बनेड़ जी की पार्टी अपने बंगरेस अपने तो ये जो कॉंप्टीशन बिजिन कॉंप्टीशन जहां कॉंप्टीशन होगा वहां सफुकेसन होना निश्चित है और दूसरी चीज कोई भी कड़वंदन अगर आप द जाइचर देखिए तो उसमें होता क्या है और К Tutaj डेक्सिंग के टाइल पर यह सत्ता पाने के लिए एक होते हैं लेकिन सब की आइडियोलाजी बहुत डिक्पर करती है मैं यह बहुत सकता हूं कि जो basic ideology किसी एक party की होती है सिद्धान्त होता है hardly 30-40% वो match करते हैं और सत्ता के लालश में मजबूरी में लोग एक दूसरे के साथ जुड़े रहते हैं इसका best example देखिए मैं आपको बता हूँ पार्टी जंता party और शिव सेना ये दो party आईसी close party है इतना गजब का example है जिनकी ideology मैं मानता हूँ कि closest matching situation में है लेकिन अब आज क्या हुआ आज क्यों से सहना अलग हो रही है मतलब उनके अपनी निजी उनके पर्सनल महत्वा कांच्छा है स्वार्थ नहीं आप इसको महत्वा कांच्छा भोलिए स्वार्थ है थोड़ा सा माननी लोगों के लिए मैं इतना गीरा शब्द नहीं प्रयोक कर दोगा गीरा शब्द क्या सर इस स्वार्थ की वज़े से भूगतते तो हमें ना तो देखे राजिनीज में जो है उसकी अपनी महत्वा कांच्छा है बियार में देखिए लड़े किसी और के साथ जाकर के सरकार बना ले किसी और के साथ ने ने मैं राम बिलास पासवान जी को बोलना चाहता हूँ हमारे मित्र बैठे है आपने ऐसे आजमी का साथ छोड़ दिया इस्टूडेंट लाइफ में लालू यादा और नितीश यादा और राम बिलास पासवान एक ही गुरू के ये तीनों चेले हैं लेकिन आज तीनों में देखिए अभी चार वाल पांग साथ हर कोई जेपी को भूल गये जेपी को भूल जाएए जेपी की शिच्छा को भूल गई है लोग जेपी के सिद्धानतों को भूल गई है लोग आज राम बिलास पासवान सबसे ज्यादा बहुत आपने भास भाष्ब like, जिजे अर दुनिया इससे परिशान है हर पार्टी का अपना नेता है अच्छा है हर पार्टी की अपनी निती होती है कऌशान तरह मैंने जिए वो बड़ी पार्टीे एक तरीके से अपना लागु करती है क्वाइब कर दो लेकिन उसके बाद जूद भी उसने मारे आदमी को मंतरी बनाया अपना अदर बनाया अधिए लालु यादों के साथ जाएंगे तो ऐसे अदमी के साथ कौन रहेगा तो आधिए हर्याद की करें होता है यह आज अगर हो पुसीवत में हैं नहीं कर दो नहीं देबो क्रेटिक्स को बचाना भी होता हूँ, उसके बाद भी पोल अलाइस होती है, आज आज आप क्योब सत्ता के लिए आपको एक मंद्री पाद में लिए, तो आप अपने सत्ताम तो भूल आपे हैं, तो उभाई क्रश्मीर होगा, ये बिल्कुल नियोगा, तो दिल पाले देख जाना है, समझाएं, एक ये मिश्टाजम, क्या ये बास सही नहीं है कि बीजेपी जो गडवंधन बनाती है, उसकी मूल में घर्म होता है, और बीजेपी से अलग कोई भी अलाइस जब भी तैयर होता है, उसके मूल में जाती होती है, और जब बाद जाती की आती है, तो वहाँ पर धर्म हिंदुस्तान में चला नहीं करते और वहीं पर यह महागडबंधन वीजेपी को डरा रहा है। ज़ung को पावर्ट बेंकजोटन में चाहिए बावर्ड बेंकशेबी असकतिव में पिछायए सचेट में जातिषाबट करना। जातियत क्लास था समाजवादी पार्टी भी अगर सत्ता में आई तो उसके तीछे कुछ ने कुछ जातियत क्लास का एक वोट बैंक था एक काम कर लेते हैं